Assalamu alaikum students, how are you all? Hope you all are fine at your home. I am your Islamiyat teacher and this is your Islamiyat book. Okay students, now open your copies. Okay students, last time हमने चैप्टर रीड किया था हज़रत अली रज़ी हम आज हम उसकी मश्क करेंगे सही है? सबसे पहले आपने अपने कॉपी में टाइटल पेज बनाना है हज़रत अली का ठीक है? उसके बाद नेक्स्ट पेज पे आपने उन्वान की हेडिंग डालनी है और सवाल जवाब लिखने हैं। पहला सवाल है आपके पास जनाब अबू तालिब कौन थे? जवाब में आप लिखेंगे, जनाब अबू तालिब हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा और मक्का मुकर्रमा के सरदारों में से थे। ठीक है, दूसरा सवाल आप लिखेंगे, हज़रत अली का निकाह किन से हुआ? जवाब में आप लिखेंगे, हज़रत अली रज़ी का निकाह हज़रत फ़ातिमा रज़ी से हुआ। ठीक है, तीसरा सवाल आप लिखेंगे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत फ़ातिमा से हज़रत अली के बारे में क्या फ़रमाया? जवाब में आप लिखेंगे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत फ़ातिमा से फ़रमाया, मैंने तुम्हारा निकाह अपने ख़ानदान के ऐसे फ़र्द से किया है जो मुझे सबसे ज़्यादा महबूब है। ठीक है, ये आपने नेक्स्ट लाइन से अंडर इन्वर्टेड कॉमास में लिखना है, ठीक है। चौथा सवाल है आपके पास, हज़रत अली रज़ी का अक्सर वक्त किस काम में गुज़रता था? जवाब में आप लिखेंगे, हज़रत अली का अक्सर वक्त दीन की मेहनत में गुज़रता था, ठीक है। पांचवा सवाल आप लिखेंगे, हज़रत फ़ातिमा का हर काम किन से मुशाबा था? जवाब में आप लिखेंगे, हज़रत फ़ातिमा रज़ी का हर काम हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुशाबा था। Okay students, now come to your books. Okay, now come to the page number 131। 131 पर आपको एक मश्क दी गई है, सवाल नंबर दो पढ़िए। मंदरजा सवालात के जवाबात सिर्फ शख्सियात का नाम लिखें, ठीक है। यानी कि आपने इन सवालों के जवाब में सिर्फ शख्सियत का नाम लिखना है कि ये किसने कहा है या ये किस शख्सियत से वास्ता वाबस्ता है, ठीक है। ये काम आपने अपनी कॉपी के अंदर करना है, ठीक है। कॉपी के अंदर किस तरीके से होगा कि आप सवाल की हेडिंग डालेंगे, बिल्कुल सवाल की तरह इसको उतारेंगे कि बच्चों में सबसे पहले ईमान कौन लाने वाला कौन है, ठीक है। फिर आप उसका जवाब में लिखेंगे हज़रत अली, ठीक है। ये काम आपकी कॉपी के अंदर होगा, ये काम आपकी बुक के अंदर नहीं होगा, ठीक है। नेक्स्ट है आपके पास, हज के मौके पर हाजियों से आप स, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तारुफ़ कौन करवाते थे? कौन करवाते थे स्टूडेंट्स? हज़रत अबू बकर सिद्दीक, ठीक है। तो जवाब में आएगा हज़रत अबू बकर सिद्दीक। तीसरा सवाल है आपके पास, इस्लाम लाने से पहले कौन से सहाबी हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में तहकीक के लिए मक्का आए? कौन से आए थे सहाबी जो आए थे, आपने उनका नाम लिख देना है, ठीक है। फिर आपके पास है हज के मौके पर कबाइल को इस्लाम की दावत कौन देते थे, ठीक है।
चौथा सवाल है आपके पास, जन्नत की औरतों की सरदार कौन है? फिर है आपके पास, किन की शहादत के बाद हज़रत अली रज़ी अल्लाह खलीफा बने? ठीक है। फिर है आपके पास हज़रत अली रज़ी अल्लाह की नमाज जनाजा किसने पढ़ाई? ठीक है, ये काम आपने अपनी कॉपी के अंदर करना है। Okay, now come to the next page. Okay, this is your page number one thirty two. ये काम आप अपनी बुक के अंदर ही करेंगे, इसे आप अपनी कॉपी के अंदर नहीं करेंगे। ओके, खाली जगह है आपके पास। पहली है हज़रत अली रज़ी अल्लाह कुरैश के सबसे मुअज़्ज़िज़ ख़ानदान बनु हाशिम से ताल्लुक़ रखते थे। ठीक है, दूसरी ब्लैंक है आपके पास, हज़रत अली रज़ी अल्लाह शुरू ही से इस्लाम की तबलीग करने में हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहे। ब्लैंक में क्या आएगा स्टूडेंट्स? तबलीग। ओके, तीसरी है आपके पास, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी लाडली बेटी हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह से सबसे ज़्यादा मोहब्बत थी। ब्लैंक में क्या आएगा? मोहब्बत। ओके, नेक्स्ट है आपके पास, कल झंडा इस शख्स के हाथ में होगा जिसको अल्लाह और इसका रसूल पसंद फरमाता है। ठीक है, नेक्स्ट है आपके पास, आप रज़ी अल्लाह ने अदालतों और मुकदमात की तरफ बड़ी तवज्जो दी और अदल इंसाफ की मिसाल कायम फरमाई। ठीक है, पहली ब्लैंक में क्या आएगा? अदालतों, और दूसरी में क्या आएगा स्टूडेंट्स? मुकदमात। नेक्स्ट है आपके पास, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तकरीबन चार साल और नौ माह खलीफा रहे। ब्लैंक में क्या आएगा? खलीफा। नेक्स्ट है आपके पास, हज़रत अली रज़ी अल्लाह का अक्सर वक्त दीन की मेहनत में गुजरता था। ब्लैंक में क्या आएगा? मेहनत। ओके स्टूडेंट्स, इसी के साथ आपका ये चैप्टर कंप्लीट होता है। अगली वीडियो में अगले टॉपिक के साथ मिलते हैं। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिए।